Good morning friends and welcome to my channel. मेरा नाम लता है, मैं इंडिया में रहती हूँ और आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि अगर तुलसी के प्लांट पे fungus का अटैक हो जाए तो हमें क्या करना है और क्या-क्या सावधानी हमने अपने लिए बरतनी है और प्लांट को भी कैसे ट्रीट करना है। तो आज है दिसंबर की 30 तारीख 2020 और सुबह के साढ़े पाँच पौने छः बजे मैं उठ जाती हूँ। जैसा कि नॉर्मली हर घर में होता है कि सुबह की चाय बनाने के लिए हम लोग तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल करते हैं। तो मैं बाहर बालकनी में आई और सोचा कि पत्ते तोड़ूं, तो देखा कि यहाँ पे पत्तों के ऊपर कुछ वाइट से पैचेस हैं। आप भी देख पा रहे होंगे, ऐसे लग रहा है जैसे कि पाउडर सा छिड़का हुआ हो। पास से आपको दिखाती हूँ, ये देखें काफ़ी पत्तों के ऊपर ये वाइट वाइट से पैचेस हैं। तो आपने जब भी तुलसी तोड़नी है तो केयरफुल रहना है कि इस प्रकार के पत्तों का आपने उपयोग नहीं करना। सेकंड, मैं मिट्टी चेक कर रही हूँ, मिट्टी में थोड़ी नमी है और यही रीज़न है जो fungus के अटैक को फेवर करता है। हमारे यहाँ पे काफ़ी दिनों से बारिश हो रही है, सर्दी तो है ही है और धूप भी नहीं निकल रही है। इस वजह से जनरली सभी प्लांट्स पे ये अटैक नहीं करती है, लेकिन जो प्लांट सेंसिटिव होते हैं उन पे ये Powdery Mildew या fungus का हमला हो जाता है और उस समय हमें थोड़ा केयरफुल रहना पड़ता है। सेकंड जो ट्रीटमेंट मैं आज करूँगी अपने इस पौधे के लिए, वो मैं ये जो इसके सीड्स आ गए हैं सारे के सारे कट कर दूँगी। फ्रेंड्स, जब भी fungus का अटैक होता है तो हमारे प्लांट की ग्रोथ रुक जाती है, पत्ते पीले पड़ के झड़ना शुरू हो जाते हैं और ये white patches तो आपने देख ही लिए। और ओवरऑल प्लांट को देखें तो ये बीमार सा नज़र आने लगता है। तो इसके सीड्स तो आज काटने ही काटने हैं। सीड्स की वजह से भी इसकी ग्रोथ रुकती है और वैसे भी सर्दी में ये सभी प्लांट्स डॉर्मेंसी में चले जाते हैं। ये देखें, ये पत्ता मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, white patches हैं। आपने कभी भी इस प्रकार के पत्ते खाने नहीं हैं क्योंकि ये हेल्थ को फ़ायदा देने के बजाय नुकसान ही करेंगे। और दूसरी बात ये है कि अगर हम इनका समय पे ट्रीटमेंट नहीं करते हैं तो ये पूरे प्लांट को ही बर्बाद कर देते हैं। आजकल क्योंकि कोविड है और सर्दी भी बहुत है तो तुलसी का उपयोग हम करते भी ज़्यादा हैं, चाय में भी डलती है, इसका काढ़ा भी डलता है। तो आपने थोड़ा सा केयरफुली अपने प्लांट को देखभाल करना है। रेगुलर चेक करते रहें कि इसमें ऐसे कोई white patches तो नहीं है। अभी एक दो दिन पहले ही मैंने देखा तो इस पर कुछ भी नहीं था, तो और धूप नहीं आई थी तो ये तो बहुत जल्दी फिर हो जाती है। और तुलसी का प्लांट हमारा थोड़ा सेंसिटिव भी होता है, वैसे तो fungus का अटैक किसी भी प्लांट पे हो सकता है। तो चलें, अभी दिन के बारह बज गए हैं, थोड़ी सी आज धूप आई है, आप देख पा रहे होंगे। तो मैं आज इस प्लांट का ट्रीटमेंट करूंगी और आपके साथ कुछ बातें भी शेयर करूंगी कि कैसे आप भी अपने घर में तुलसी के प्लांट को अगर fungus का इन्फेक्शन है तो आप उसको क्या-क्या करें। सबसे पहले तो मैंने इसकी मिट्टी की गुडाई कर दी है और इसके जो पत्ते सूख के गिर गए थे वो इसी गमले में ही गिरे पड़े हैं। और भी प्लांट्स में जब ये पत्ते गिरते हैं तो मैं उनको फेंकती नहीं हूँ, मिट्टी में ही मिला देती हूँ। तो ये गुडाई हो गई। अब मैं डालने वाली हूँ तुलसी के प्लांट की जड़ों के पास ये हल्दी का पाउडर। हल्दी का पाउडर काफ़ी अच्छा एंटीबायोटिक है, एंटीसेप्टिक है, एंटीफंगल भी है और ये सूजन वगैरह को भी दूर करता है। फ्रेंड्स, जिस तरीके से हम लोग बीमार होते हैं वैसे पौधे भी बीमार होते हैं। तो पहला ट्रीटमेंट तो हल्दी हो गया। अब हम तुलसी को कोई जनरल जो एंटीबायोटिक्स हम खाते हैं या क्रोसिन वगैरह खाते हैं वो सब तो नहीं दे सकते हैं, तो यही मैं डाल दिया करती होती हूँ तुलसी में हल्दी। हल्का सा मैंने ये जो पानी को गर्म कर लिया है क्योंकि ठंड बहुत है और गर्मियों में तो चलता है जैसा भी पानी दें, सर्दियों में थोड़ा सा गर्म करके दें तो अच्छा रहता है। नेक्स्ट अब आप देख रहे होंगे मैंने यहाँ लिया है इनो। ये हर किचन में अवेलेबल रहता है। अब हम अपने प्लांट के लिए एक ऑर्गेनिक मेडिसिन बनाएंगे घर पे। आपके पास इनो नहीं है तो आप बेकिंग सोडा ले सकते हैं, यानी कि मीठा सोडा या सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहते हैं उसको। ये हमने लिया एक छोटा सा चम्मच। नेक्स्ट मैं ले रही हूँ ऑयल। कोई भी तरह का आप ऑयल ले सकते हैं, कुकिंग ऑयल। ये ले लें दो चम्मच। और इसके बाद थर्ड जो हमने चीज़ डालनी है वो ये है हैंड वॉश। कोई सा भी आप लिक्विड हैंड वॉश ले सकते हैं या कोई लिक्विड डिटर्जेंट ले लें या डिश वॉशर ले लें या शैम्पू भी ले सकते हैं। अब इन तीनों को मिक्स कर दें, धीरे धीरे इनको मिक्स करना है। बड़ी सुंदर सी इसमें झाग भी बन रही है, आप देख पा रहे होंगे। और ये अब मैं मिला दे रही हूँ एक कप पानी और ये देखें झाग ऊपर उठ के आ गई। ये तीनों चीज़ें मिल गई, सोप, पानी, बेकिंग सोडा और हमने उसमें शैम्पू थोड़ा लिक्विड सोप डाला था। तो ये हमारा बन गया एक एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन और इसका हम स्प्रे करेंगे। और एक एक पत्ते पे हमने बड़े प्यार से, पेशेंस से इसका स्प्रे करना है ताकि जहाँ जहाँ पे भी fungus की इन्फेक्शन है वो दूर हो जाए। ये दरअसल एंटीसेप्टिक एक सॉल्यूशन बन गया और इसमें थोड़ा सा साबुन हमने इसलिए डाला है कि जो स्प्रे के पार्टिकल्स हैं वो क्लीन भी कर देंगे प्लांट को। और ऑयल इसलिए डाला है कि एक सॉल्यूशन जो है इसके जो पार्टिकल्स निकले, हम प्रेशर लगा रहे हैं तो ये पार्टिकल्स दूर तक जाते हैं। और सबसे पहले तो मैं तुलसी के प्लांट पे ही ये पूरा स्प्रे करने वाली हूँ। मीठा सोडा का मेन फंक्शन होता है कि ये fungus को मारता है।
Fungus जो है वो एसिडिक कंडीशंस जब होती हैं, जैसे पीएच कम हो जाती है, सनलाइट नहीं है, ह्यूमिडिटी है, तो उसमें ज़्यादा ग्रो करती है। तो सोडा जो होता है वो अल्कलाइन होता है और उसको एसिडिक मीडियम को ख़त्म कर देता है। तो अल्कलाइन मीडियम होने से स्वतः ही fungus पूरी की पूरी मर जाती है। और इसको हम जो स्प्रे का सॉल्यूशन बनाते हैं, इसको पंद्रह एक दिन में अभी तो डालना ही पड़ेगा रेगुलरली सभी प्लांट्स पे, क्योंकि आगे आने वाले दिनों में और ठंड रहेगी और जनवरी में भी बारिशें बहुत होती हैं, धूप भी नहीं आती है। तो ये मैं इस पर स्प्रे कर दे रही हूँ। सेकंड ऑप्शन ये है कि आप नीम ऑयल का भी स्प्रे कर सकते हैं। मैं किसी दिन बनाऊंगी नीम ऑयल तो आपके साथ फिर मैं शेयर करूँगी, और वो भी बेस्ट है, होममेड ही सही रहता है एंटी फंगल सॉल्यूशन। तो ये मैंने अच्छे से सारा स्प्रे कर दिया और धूप में प्लांट को रखा है और बस इतना ही ट्रीटमेंट करना है और फिर रेगुलर इसको देखते रहना है। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना ना ज़रूर भूलें नहीं please. Thank you so much.